नमस्कार मैं हूँ जुही वर्मा राजस्थान में सचन पाइलेट गुट एक बार फिर बवाल मचा रहा है अभी कुछ दिन पीछे अगर हम जाएं और तस्वीर देखें राजस्थान की तो वो तस्वीर नजर आएगी जब सियासी उथल पुथल सियासी घमासान मचा हुआ था अशोग गहलोद का गोट अलग नजर आ रहा था सचन पाइलेट का गोट अलग नजर आ रहा था और ये कयास लगने लगे थे कि जो मध्यप्रदेश की राजनीती में हुआ वही पूरा एपिसोड अब राजस्थान की राजनीती में रिपीट होने वाला है सचन पाइलेट बहुत जब गीजपी का हिस्सा बनेंगे उनके साथ ही विधायक गीजपी का हिस्सा बनेंगे और उसके बाद गहलोद सरकार गिर जाएगी हाला की कॉंगरिस ने समय रहते ही डामज कंट्रोल किया अशोग गहलोद पहले से ही सतर्थ थे सरकार बचाली सचन पाइलेट की कॉंगरिस में वापसी का है या सचन पाइलेट कॉंगरिस में ही बने रहे हाला की जो उनके पद था, जो ओहदा था वो सब उने गवाना पड़ा, ना उपमुखे मंतरी रह पाये, ना कॉंग्रेस प्रदेशन तर्च रह पाये, सामान में विधायक है, लेकिन इसके बाद बावजूद जब शक्ती प्रदर्शन पर आते हैं, तो अश्योग गहलोद पर कहीं ज्यादा भारी ही पड़ते हैं वो अब उनका गोट एक बार फिर एक्टिव सा होता हुए नजर आ रहा है और इसकी बानगी देखने को के लिए राजस खान विधान सभा के सत्र के दौरान जब सदन में जो उनके समर्खक विधायक है, मीना, रमेश मीना, वो विरोध दर्ज कराते हुए नजर आये, विरोध इस बात को लेकर था कि रमेश मीना किसी ब्रश्काचार के मुद्दे पर अपनी बात रखना चाहते थे, जमीन आवंटन, एस्पिताल के जमीन आवंटन से जड़ा हुआ ब्रश्काचार था, लेकिन जो उनको जगे दी गई वहाँ पर माई की काम नहीं कर रहा हुए कि मीन लेकिन मीना की इस आपत्ती दर्श कराने का नतिजा ये हुआ कि अशोग गहलोत सरकार बैक फुट पर नजर आई और ये सफाई देते हुए नजर आई कि किसी विधायको कोई भी मामला रखने में, कोई भी सवाल उठाने में, कोई भी मुद्दे पर बातचीत करने में किसी भी गुट का हो पर इस घटना ने एक बार ये मैसेज देने की जरूर कोशिश की कि सचन पाइलेट गुट के विधायकों की आवाज दबाई जा रही है आपको ये भी बता दे कि सचन पाइलेट का जो गुट है उसके कुछ विधायक पहले अशोग गहलोत की का हिस्ता लेकिन बगावत के बाद उन्हें भी अपना पर्दगवाना पड़ा इसके बाद से सचन पाइलेट लगातार एक्टिव है उनका पूरा गुट एक्टिव है और ये दबाव बिधायकों को वापस कैबलेट में शामिल किया जाहिए तो क्या ये इसी दबाव का एक हिस्सा या वाकई मीडा इतने परिशान थे क्योंकी नाराज़गी इसकदर सामने निकल कर आई या वाकई गहलोत गुट सचन पाइलेट गुट की आवाज दबाने की कोशिश कर रहा है मामला जो भी हो पर इतना तय है कि एक बार फिर दोनों गुटों के बीच जो टकराव है वो पर कर सामने आगया नमश्कार